Hello students, myself Gaurav Pratap Singh. I am working as a lecturer at RBS Polytechnic Bichpuri Agra. और मैं जो आपको सब्जेक्ट पढ़ा रहा हूँ उसका नाम है रेफ्रिजरेशन एंड Air Conditioning, जिसका अध्ययन हम करते हैं मैकेनिकल इंजीनियर सेकेंड ईयर के फोर्थ सेमेस्टर में। ठीक, पुराना अभी तक जो वीडियोस थे उसमें हम क्या पढ़ चुके थे, इसके सब्जेक्ट के बारे में पढ़ चुके थे, सिलेबस के बारे में अध्ययन कर लिया था, यूनिट वन के बारे में अध्ययन कर लिया था। देन आफ्टर हमने unit two V C R S vapour compression refrigeration system के बारे में भी अध्ययन कर लिया था। ठीक, उसमें कुछ कंपोनेंट्स रह गए थे जिसको हम अगली वीडियो में अध्ययन करेंगे। यहाँ जो अब हम अध्ययन करने वाले हैं वो हमारा क्या है, तीसरी यूनिट यानी कि थर्ड यूनिट है, जिसका नाम क्या है, रेफ्रिजरेंट्स। क्या नाम है इसका, रेफ्रिजरेंट्स। ठीक, रेफ्रिजरेंट क्या होते हैं अब इसके बारे में अध्ययन करेंगे। ठीक है, साथ ही साथ रेफ्रिजरेंट्स के बारे में अध्ययन करेंगे, कौन-कौन से रेफ्रिजरेंट यूज़ होते हैं, किसकी क्या वैल्यूज़ होती हैं, ये कैसे बने होते हैं, और साथ ही साथ इसके क्या एडवांटेज हैं और क्या डिसएडवांटेजेस हैं, इनके बारे में भी हम अध्ययन करेंगे। तो रेफ्रिजरेंट क्या है, हमारा रेफ्रिजरेंट काम करते हैं किसके लिए, रेफ्रिजरेशन सिस्टम में रेफ्रिजरेशन इफेक्ट जनरेट करने के लिए। किसके लिए काम करते हैं, रेफ्रिजरेशन इफेक्ट जनरेट करने के लिए। ठीक है, तो इसके बारे में अब हम अध्ययन करते हैं कि रेफ्रिजरेंट क्या है। पहले डेफिनेशंस पढ़ते हैं, फिर हम डिस्क्राइब करेंगे इसके बारे में। तो क्या लिखा है, refrigerant is a substance used in a heat cycle to transfer heat from one area and remove it to another. यानी कि रेफ्रिजरेंट क्या एक ऐसा पदार्थ है जिसका प्रयोग ऊष्मा चक्र या हीट साइकिल में एक क्षेत्र से ऊष्मा को स्थानांतरित किया जाता है दूसरे क्षेत्र में। ठीक है, क्या करता है, एक क्षेत्र से ऊष्मा को दूसरे क्षेत्र में निकाल देता है। ठीक, usually a gas at room temperature, आमतौर पर क्या रहती है, कमरे के में जो गैस के टेम्परेचर है उसके लिए। ठीक है, found in a pretty much everything that cools and sometimes in things that heat, most commodity commonly air conditioner, fridge, refrigerators, refrigeration vehicle. यानी कि अब इसके जनरल पर्पस की बात की जाए तो रेफ्रिजरेंट क्या है, रेफ्रिजरेंट एक पदार्थ का पदार्थ है जिसका प्रयोग किसी भी परिक्षेत्र की ऊष्मा को बाहर निकालने हेतु किया जाता है। यानी कि रेफ्रिजरेंट क्या करता है, जो भी परिक्षेत्र है उसकी ऊष्मा को अवशोषित करके अन्य क्षेत्र में स्थानांतरित कर देता है। ठीक, नीचे डेफिनेशन पढ़ते हैं, refrigerant is the fluid used for heat transfer in a refrigeration या refrigerating system that absorbs heat during evaporation from the region of low temperature and pressure and release heat during condensation at a region of higher temperature and pressure. तो रेफ्रिजरेंट क्या है, एक रेफ्रिजरेशन सिस्टम में ऊष्मा को क्या करता है, शोषित कर लेता है, अवशोषित कर लेता है और कम तापमान के क्षेत्र से वाष्पीकरण के दौरान गर्मी को क्या करता है, ऊष्मा को अवशोषित कर लेता है और क्या करता है, साथ ही साथ दबाव बढ़ जाता है और उच्च क्षेत्र में स्थानांतरित कर देता है। यानी कि कम तापमान के क्षेत्र से ऊष्मा अवशोषित करके उच्च तापमान के क्षेत्र में ऊष्मा का स्थानांतरण करने में जिस पदार्थ का हम प्रयोग करते हैं उसको क्या कहते हैं, रेफ्रिजरेंट कहते हैं। और रेफ्रिजरेंट का क्या है, एक तरीके क्या ट्रांसफर ऑफ हीट फ्लूइड है, यानी कि ऐसा फ्लूइड जो किसी परिक्षेत्र में शीतलन प्रभाव उत्पन्न करे वो क्या कहलाता है, रेफ्रिजरेंट कहलाता है। ठीक, अब रेफ्रिजरेंट के टाइप्स के बारे में अध्ययन करेंगे तो बेसिकली क्या है, इसको हम दो टाइप्स में अध्ययन करते हैं। पहला है हमारा प्राइमरी और दूसरा है हमारा सेकेंडरी। तो दो टाइप के रेफ्रिजरेंट हो गए, कौन कौन से, प्राइमरी रेफ्रिजरेंट और सेकेंडरी रेफ्रिजरेंट। ठीक, तो फर्स्ट क्या हमारा प्राइमरी के बारे में अध्ययन करते हैं। तो primary refrigerant are those which can be directly used for the purpose of refrigeration, यानी कि प्राइमरी या प्राथमिक रेफ्रिजरेंट ऐसे रेफ्रिजरेंट हैं जिनका प्रयोग क्या किया जाता है, कोई भी कार्य करने के लिए सीधे उपयोग ले लिया जाता है, सीधे उपयोग हेतु ले लेते हैं। ठीक, if the refrigerant is allowed to flow freely into space to be refrigerated and there is no danger of possible harm of human beings then primary refrigerants are used. यदि रेफ्रिजरेंट को आसानी से क्या है ओपन एरिया में प्रवाहित होने दिया जाए और मान कोई नुकसान ना पहुंचाए किसको, ह्यूमंस को, तो वो क्या है प्राथमिक रेफ्रिजरेंट प्रयोग में लाए जाते हैं। ठीक, तो बेसिकली जो हमारे प्राइमरी रेफ्रिजरेंट है उसके बारे में अगर हम समराइज करें तो क्या समराइज होगा, यानी कि ऐसे रेफ्रिजरेंट जिनका उपयोग सीधे तौर पर किया जाए किसके लिए, रेफ्रिजरेशन के लिए, तो वो क्या कहलाते हैं, हमारे प्राइमरी रेफ्रिजरेंट कहलाते हैं। ठीक, बेसिकली किसका यूज करते हैं, फ्रॉन फ्रियॉन 12 का as a primary home refrigerator जो भी हैं उसमें किसका यूज करते हैं हम, फ्रियॉन 12 का यूज करते हैं, किसके लिए, प्राइमरी रेफ्रिजरेंट के रूप में। ठीक है, तो समराइज करें दोबारा से हम इस चीज़ को, तो क्या है, ऐसे रेफ्रिजरेंट जिनका प्रयोग हम सीधे तौर पर रेफ्रिजरेशन के लिए कर लेते हैं उन्हें क्या कहते हैं हम, प्राइमरी रेफ्रिजरेंट कहते हैं। ठीक, नेक्स्ट हमारा क्या है, सेकेंडरी रेफ्रिजरेंट। इसके बारे में अध्ययन करते हैं। There may be certain situation in which we can not allow the refrigerant to come in the direct contact with the items being refrigerated and then the refrigerant used is termed as the secondary refrigerant. यानी कि कुछ स्थितियों में क्या होता है, हम रेफ्रिजरेंट को डायरेक्टली वस्तुओं के साथ संपर्क में नहीं आने दे सकते, यानी कि वो इनडायरेक्टली रेफ्रिजरेशन उत्पन्न करता है। तो जो इनडायरेक्टली रेफ्रिजरेशन उत्पन्न करते हैं वही रेफ्रिजरेंट क्या कहलाते हैं हमारे? सेकेंडरी रेफ्रिजरेंट कहलाते हैं। अब जैसे कैसे we can not allow the toxic refrigerant to be used air conditioning in the residential building, यानी कि जितने भी हमारे टॉक्सिक रेफ्रिजरेंट्स हैं, ठीक है, यानी कि जहरीले रेफ्रिजरेंट हैं, उनको क्या करते हैं हम एयर कंडीशनिंग में यूज़ नहीं करने दे सकते डायरेक्टली, इनडायरेक्टली यूज़ होते हैं, क्योंकि इससे क्या है, जो हमारी हवा है वो क्या हो जाएगी, प्रदूषित हो जाएगी, जहरीली हो जाएगी और वो क्षेत्र हमारे उपयोग हेतु नहीं आ पाएगा, ठीक है। तो सेकेंडरी रेफ्रिजरेंट क्या है? ऐसे रेफ्रिजरेंट जिनको क्या है हम डायरेक्टली वस्तुओं के संपर्क में उपयोग में नहीं ला सकते, यानी कि उनको उपयोग हेतु एक इनडायरेक्ट मेथड का प्रयोग करना पड़ता है, वो क्या कहलाते हैं हमारे? सेकेंडरी रेफ्रिजरेंट कहलाते हैं, ठीक। अब क्लासिफिकेशन ऑफ रेफ्रिजरेंट, यानी कि क्लासिफिकेशन किया गया हमारे रेफ्रिजरेंट का। ये तो हमारे दो टाइप्स थे, यानी कि कौन-कौन से टाइप्स होते हैं रेफ्रिजरेंट के, तो दो टाइप्स हमने बता दिए, कौन से, एक तो हमारा प्राइमरी रेफ्रिजरेंट हो गया और दूसरा हमारा सेकेंडरी रेफ्रिजरेंट हो गया। प्राइमरी रेफ्रिजरेंट कौन से थे? जो रेफ्रिजरेंट सीधे प्रशीतन यानी कि रेफ्रिजरेशन उत्पन्न करने हेतु प्रयोग में लाए जाते हैं, प्राइमरी रेफ्रिजरेंट कहलाते हैं। सेकेंडरी रेफ्रिजरेंट ऐसे रेफ्रिजरेंट जिनका प्रयोग हम सीधे तौर पर वस्तुओं के संपर्क में लाकर रेफ्रिजरेशन उत्पन्न नहीं कर सकते, क्या कहलाते हैं वो? सेकेंडरी रेफ्रिजरेशन कहलाते हैं, ठीक है। अब नेक्स्ट हमारा क्या है, क्लासिफिकेशन ऑफ रेफ्रिजरेंट, यानी कि रेफ्रिजरेंट को क्लासीफाई किया है, ठीक। अब इनको क्लासीफाई करने के लिए क्या है, बहुत सारे मेथड है। पहला हमारा क्या मेथड है, पहला हमारा मेथड है वर्किंग प्रिंसिपल के आधार पर। किसके आधार पर? वर्किंग प्रिंसिपल के आधार पर। तो इसके आधार पर क्या है, we have the primary and the common refrigerant and the secondary refrigerant. इसके आधार पर क्या है, हमने दो टाइप के बता दिए। कौन कौन से बता दिए, एक तो प्राइमरी रेफ्रिजरेंट जिसको क्या कहते हैं, कॉमन रेफ्रिजरेंट भी कहते हैं, और दूसरा हमारा द सेकेंडरी रेफ्रिजरेंट, ठीक। The primary refrigerant are those that pass through the process of compression, cooling, condensation, expansion and evaporation और वार्मिंग अप ड्यूरिंग साइक्लिक प्रोसेस। यानी कि ये क्या है, इन प्रक्रियाओं से गुजरता है। किन प्रक्रियाओं से? कंडेंसेशन, कंप्रेशन, इन सभी प्रक्रियाओं से गुजरते हैं, वो क्या है, प्राइमरी रेफ्रिजरेंट्स हैं, ठीक है। अब कौन-कौन से हैं, ammonia, R twelve, R twenty two, carbon dioxide आदि क्या आते हैं, इस वर्ग में रेफ्रिजरेंट आते हैं। तो पहला किसके आधार पर हमने कर लिया, वर्किंग प्रिंसिपल के आधार पर। वर्किंग प्रिंसिपल के आधार पर कौन-कौन से बता दिए, प्राइमरी और सेकेंडरी। कौन से बता दिए, प्राइमरी और सेकेंडरी, ठीक।
अब सेफ्टी कंसिडरेशन के आधार पर हम वर्गीकरण करते हैं किसका, रेफ्रिजरेंट का, सुरक्षा के आधार पर, ठीक। तो सुरक्षा के आधार पर किस लिए, सबसे पहले हमारे कौन से हैं, सेफ रेफ्रिजरेंट। सेफ रेफ्रिजरेंट कौन से हैं, यानी कि ये हैं जो कि नॉन टॉक्सिक हैं, नॉन फ्लेमेबल रेफ्रिजरेंट है। ऐसे रेफ्रिजरेंट जो क्या है नॉन टॉक्सिक, यानी कि गैस वो विषैले नहीं है और नॉन फ्लेमेबल यानी कि ज्वलनशील नहीं है, ठीक है। वो सब किसमें आते हैं, सेफ रेफ्रिजरेंट में आते हैं। कौन कौन से अब R twelve, R twelve, R eleven, R thirteen, fourteen, R twenty one, twenty two, ठीक, methyl chloride, carbon dioxide, water, ये सारे क्या है सेफ रेफ्रिजरेंट हैं जो क्या है नॉन टॉक्सिक हैं, ठीक है, यानी कि नॉन टॉक्सिक और नॉन फ्लेमेबल यानी कि विषैले नहीं है और साथ ही साथ ज्वलनशील रेफ्रिजरेंट भी नहीं है। सेकंड जो हमारा है वो क्या है, टॉक्सिक एंड मॉडरेटली फ्लेमेबल, यानी कि थोड़े जहरीले हैं और क्या है कुछ हद तक ये ज्वलनशील भी हैं। इनमें कौन कौन से आते हैं, सबसे पहला आता है हमारा डाइक्लोरोएथिल मिथाइल फॉर्मेट, ठीक है, ethyl chloride, sulphur dioxide, ammonia, ठीक, ये सब क्या है हमारे एक तरीके से विषैले तो हैं ही और साथ ही साथ थोड़े ज्वलनशील भी हैं। क्या है ये हमारे थोड़े ज्वलनशील भी हैं। तभी देखा होगा आपने जो हमारे रेफ्रिजरेशन सिस्टम्स हैं उसमें अमोनिया का यूज़ नहीं किया जाता, अमोनिया का यूज़ करते हैं केवल इंडस्ट्री पर्पज़ के लिए। घरेलू रेफ्रिजरेटर्स में या घरेलू एसीज में अमोनिया का यूज़ नहीं करते, क्योंकि ये क्या है एक तरीके की जहरीली गैस है। क्या है ये एक तरीके की जहरीली गैस है, ठीक। अब नेक्स्ट जो है हमारा क्या है, हाईली फ्लेमेबल रेफ्रिजरेंट, यानी कि ऐसे रेफ्रिजरेंट जो क्या हैं बहुत आसानी से फ्लेमेबल हैं, यानी कि उच्च ज्वलनशील वाले रेफ्रिजरेंट हैं, ठीक। ये कौन कौन से हैं हमारे, ये हमारा butane, isobutane, propane, ethane, methane, ethyl, ethylene, ये सब क्या है रेफ्रिजरेंट, ये सारे रेफ्रिजरेंट हैं जो कि हाईली फ्लेमेबल हैं। तो क्या था ये हमारा सेफ्टी कंसिडरेशन के आधार पर हमने तीन कैटेगरी में बांट लिया। अब तीन कैटेगरी कौन कौन सी थी, पहले थे हमारे सेफ रेफ्रिजरेंट, उसमें क्या थे हमारे R twelve, R eleven, R fourteen, ये सारे मिथाइल क्लोराइड, कार्बन डाइऑक्साइड और वाटर, ठीक है। ये क्या थे, ना तो विषैले थे और ना ही ज्वलनशील थे। सेकंड क्या था हमारा टॉक्सिक एंड मॉडरेटली फ्लेमेबल, यानी कि ये क्या थे, एक तो जहरीले भी थे और साथ ही साथ कुछ ज्वलनशील भी थे। इनमें कौन कौन से आते थे हमारे, डाइक्लोरो एथिलीन मिथाइल फॉर्मेट, ठीक, सल्फर डाइऑक्साइड, अमोनिया, ये सब क्या है हमारे टॉक्सिक और मॉडरेटली फ्लेमेबल में आते हैं। थर्ड जो हमारा टाइप है वो क्या है, हाईली फ्लेमेबल रेफ्रिजरेंट, यानी कि ये उच्च ज्वलनशील रेफ्रिजरेंट है, ठीक है। ये कौन से थे हमारे, butane, isobutane, propane, ethane, methane, ethylene, ये सब क्या थे हमारे हाईली फ्लेमेबल रेफ्रिजरेंट थे, ठीक। तो दो टाइप से हमने कैटेगरी को डिफाइन कर लिया। पहली कैटेगरी कौन सी थी हमारी, वर्किंग प्रिंसिपल के आधार पर, उसमें दो बताए कौन कौन से, प्राइमरी रेफ्रिजरेंट और सेकेंडरी रेफ्रिजरेंट। नेक्स्ट हमारी जो थी वो क्या थी, सेफ्टी कंसिडरेशन के आधार पर, तो इसमें भी हमने क्या थे तीन बता दिए कौन कौन से, safe refrigerant, सेकंड हमारा toxic and moderately flammable, third हमारा हाईली फ्लेमेबल, ठीक। अब जो हमारा नेक्स्ट है वो क्या है, हमारा केमिकल कंपोजिशन के आधार पर है। किसके आधार पर है? केमिकल कंपोजिशन के आधार पर रेफ्रिजरेंट को यहाँ पर हमने क्या किया है, डिफाइन किया है, ठीक है। तो पहला जो हमारा केमिकल कंपोजिशन के आधार पर रेफ्रिजरेंट है वो क्या है, हेलो कार्बन कंपाउंड्स। क्या है हमारे, हेलो कार्बन कंपाउंड। तो ये क्या है, ऐसे यौगिक्स यानी कि ऐसे मिक्सचर्स होते हैं केमिकल जिसमें क्या होता है, मीथेन और ईथेन के आधार पर बनाया जाता है। किसके आधार पर, मीथेन। मीथेन क्या होती है हमारी सी एच फोर और ईथेन क्या होती है हमारी सी टू एच सिक्स, ठीक। तो इनके आधार पर क्या होते हैं, ये रेफ्रिजरेंट बनाए जाते हैं। पढ़ते हैं इसमें, these are obtained by replacing one or more hydrogen atoms in ethane और मीथेन विद हैलोजन, यानी कि एक या एक से अधिक हाइड्रोजन एटम्स जो हैं उनको क्या कहते हैं, ईथेन और मीथेन में रिप्लेस कर दिया जाता है, जिसके द्वारा इनको बनाया जाता है, ठीक है। अब इसमें कौन कौन से होते हैं, इसमें एक होता है मिथाइल क्लोराइड। मिथाइल क्लोराइड वो क्या होता है, C H three C L, वो क्या एक तरीके का रेफ्रिजरेंट है जो किसके द्वारा बना है, हेलो कार्बन कंपाउंड्स के द्वारा बना हुआ है, ठीक। नेक्स्ट जो है हमारा वो क्या है, एजियोट्रॉप्स। क्या है हमारे, एजियोट्रॉप्स, ठीक। एजियोट्रॉप्स क्या होते हैं, इस श्रेणी में वे प्रशीतक आते हैं जो कि विभिन्न प्रशीतकों के मिश्रण से बनते हैं, यानी कि बहुत सारे रेफ्रिजरेंट के मिक्सचर से बनाए जाते हैं। और ये क्या होते हैं, अपने, अपने जो घटक होते हैं उनसे अलग नहीं होते, यानी कि मेन जो कंपाउंड्स हैं रेफ्रिजरेंट के उनसे अलग नहीं होते। लेकिन इसमें क्या होता है, इसमें जो रेफ क्या होता है, थर्मोडायनेमिक्स प्रॉपर्टीज होती हैं कांस्टेंट हो जाती हैं। क्या हो जाती हैं, कांस्टेंट हो जाती हैं, ठीक। देखिए क्या है, these are the mixture of two or more refrigerants and behave as a compound, यानी कि दो या दो से अधिक रेफ्रिजरेंट को मिलाकर इनको बनाया जाता है और उससे क्या होते हैं, एक कंपाउंड की तरह कार्य करते हैं, यानी कि एक यौगिक की तरह कार्य करते हैं। अब इसमें कौन सा होता है, एक होता है हमारा एफ फाइव हंड्रेड हंड्रेड रेफ्रिजरेंट, उनके बारे में हम क्या है आगे अध्ययन करेंगे, ठीक है। नेक्स्ट हमारा क्या है, ऑक्सीजन एंड नाइट्रोजन कंपाउंड। क्या है हमारे, ऑक्सीजन एंड नाइट्रोजन। तो इनमें क्या होगा, एक जो होंगे ऑक्सीजन वाले उनमें ऑक्सीजन तत्व रखे होंगे, ठीक है, और नाइट्रोजन वाले जो रेफ्रिजरेंट होंगे इसमें क्या होंगे, नाइट्रोजन तत्व उपस्थित होंगे, ठीक है। तो पढ़ते हैं इसमें क्या है, refrigerants having either oxygen और नाइट्रोजन मॉलिक्यूल्स इन their structure, यानी कि उनके स्ट्रक्चर में या तो क्या है ऑक्सीजन है या फिर क्या है हमारा नाइट्रोजन है, तो वो क्या कहलाएंगे, ऑक्सीजन और नाइट्रोजन कंपाउंड रेफ्रिजरेंट कहलाएंगे। जैसे क्या है, such as ammonia are grouped separately, ठीक, यानी कि नाइट्रोजन क्या अमोनिया जो कि अलग अलग समूहीकृत किया गया है, ठीक, have a separate nomenclature from halogenated refrigerant, यानी कि इसका क्या अलग से नाम रखा गया है। अब ये कौन कौन से रेफ्रिजरेंट्स हो सकते हैं हमारे, तो एक क्या है हमारा जिसमें ऑक्सीजन यौगिक है, ठीक है, या नाइट्रोजन यौगिक है, उनमें क्या है, एक है हमारा इथाइल ईथर, क्या नाम है हमारा, इथाइल ईथर, ठीक, इथाइल ईथर। इसका जो कंपाउंड है वो क्या है, C two H two O N two H six, ठीक। ये क्या है हमारा, ये एक तरीके का हमारा ऑक्सीजन कंपाउंड है। क्या है हमारा, ऑक्सीजन कंपाउंड। और एक नाइट्रोजन कंपाउंड है हमारा क्या है, मिथाइल अमीन। क्या है वो, methyl, methyl amine, methyl amine जो क्या है C H three N H two, ठीक। तो दो टाइप के क्या है हमारे रेफ्रिजरेंट है, कौन कौन से हो गए, ऑक्सीजन हो गया और नाइट्रोजन, जिनमें क्या है ऑक्सीजन और नाइट्रोजन के अणु होते हैं, ठीक है। नेक्स्ट जो हमारा क्या है वो क्या है, साइक्लिक ऑर्गेनिक कंपाउंड। क्या है, साइक्लिक ऑर्गेनिक कंपाउंड, यानी कि इसमें क्या है असंतृप्त, यानी कि सॉरी कार्बनिक यौगिक उपलब्ध होंगे। क्या होंगे इसमें, कार्बनिक यौगिक उपलब्ध होंगे। The compounds coming under the class of R three one six, R three one seven and R three one eight. इसके अंदर क्या यौगिक हैं जिनमें क्या कार्बन कंपाउंड्स हैं, लेकिन क्या किसके अंदर आते हैं वो आर तीन सौ सोलह, आर तीन सौ सत्रह और आर तीन सौ अठारह। ये क्या है, कुछ इसके रेफ्रिजरेंट हैं, ठीक। नेक्स्ट क्या है हमारा, इनऑर्गेनिक या अकार्बनिक। क्या है हमारा, इनऑर्गेनिक या अकार्बनिक। तो ऐसे प्रशीतकों में क्या होते हैं, हेलो कार्बनिक समूह का उदय होने से पूर्व प्रयोग में लाए जाते थे, यानी कि जब तक हमने हेलो कार्बनिक कंपाउंड यूज नहीं किए गए थे उससे पहले क्या करते हैं हम इनऑर्गेनिक कंपाउंड का प्रयोग करते थे, ठीक है। अब ये कौन कौन से हो सकते हैं, ये मेनली हो सकते हैं हमारे अमोनिया, ठीक है। क्या हो सकते हैं, अमोनिया। अमोनिया क्या होता है, एन एच थ्री, ठीक है। एयर हो सकती है, सी ओ टू हो सकती है, ठीक, सल्फर डाइऑक्साइड एस ओ टू हो सकती है, ठीक है, या फिर वाटर भी हो सकता है, ठीक है। पढ़ते हैं इसमें, these are further divided into two categories, cryogenic और नॉन क्रायोजेनिक। दो टाइप्स में डिवाइड कर लिया, क्रायोजेनिक में और नॉन क्रायोजेनिक में। Cryogenic fluids are those who applied the achieving temperature lower minus one sixty degree Celsius to minus two seventy three, यानी कि माइनस वन सिक्सटी, माइनस एक सौ साठ से माइनस दो सौ तिहत्तर डिग्री सेल्सियस के तापमान को प्राप्त करने के लिए क्या करते हैं, क्रायोजेनिक का यूज किया जाता है, ठीक है।
नेक्स्ट है हमारा क्या, अनसेचुरेटेड कंपाउंड या असंतृप्त यौगिक। क्या है? अनसेचुरेटेड या असंतृप्त यौगिक। अब इसमें कौन से हैं? इसमें मेनली क्या है, compound such as ethyl propylene are grouped under this head, grouped under 1000 series of convenience, यानी कि इसके अंतर्गत वे प्रशीतक आते हैं जो किस पर बनाए गए हैं, बेसिकली बनाए गए हैं किस पे, इथाइलिन और प्रोपिलीन के आधार पर। किस पर? इथाइलिन और प्रोपिलीन के आधार पर बनाए गए हैं, ठीक है। और ये 1000 श्रृंखला के अंतर्गत आते हैं, यानी कि इसको जैसे इसको कैसे डिफाइन कर सकते हैं हम, आर one thousand, R one thousand twelve, इस तरीके से इनको डिफाइन कर सकते हैं। अब बेसिकली जो मेन इनका वो क्या है, वो क्या है, ट्राइक्लोरोएथिलीन। जो मेन एक रेफ्रिजरेंट है वो क्या है, ट्राइक्लोरोएथिलीन, जिसको क्या लिख सकते हैं हम, C two H four C L three, क्या कह सकते हैं उसको, trichloroethylene C two H four C L three. जो मेन क्या है हमारा एक रेफ्रिजरेंट है किसमें, अनसेचुरेटेड कंपाउंड्स में, यानी कि असंतृप्त यौगिकों के अंदर। नेक्स्ट क्या है हमारा, मिसलेनियस। मिसलेनियस में क्या है, this group contains those compounds which can not be grouped under the other component, ठीक है, यानी कि और जो कंपोनेंट्स है उसके अंदर क्या इनको नहीं लाया गया, वो सब क्या कहलाएँगे हमारे मिसलेनियस कहलाएँगे। और इनको जो बांटा जाता है वो किसके अंदर है, 700, यानी कि जो भी कंपाउंड्स होंगे वो क्या होंगे, वो होंगे आर सेवन हंड्रेड या आर सेवन टेन या आर सेवन फिफ्टी, इस टाइप के जो भी हमारे रेफ्रिजरेंट्स हैं वो सब क्या आएँगे हमारे मिसलेनियस के अंदर आएँगे। इसमें क्या होते हैं, हवा, कार्बन डाइऑक्साइड और सल्फर डाइऑक्साइड आदि क्या होते हैं, शामिल किए जाते हैं, ठीक है। तो ये क्या थे हमारे केमिकल कंपोजिशन के आधार पर, किसके आधार पर हमने डिफाइन किए हमारे केमिकल कंपोजिशन के आधार पर। पहले हमारे हेलो कार्बन कंपाउंड, सेकंड हमारे एजियोट्रोप दो, दो से या दो से अधिक द्वारा मिक्स करके बनाए गए। नेक्स्ट ऑक्सीजन या नाइट्रोजन, जिनमें ऑक्सीजन अणु या साथ ही साथ नाइट्रोजन अणु भी संकलित होता है। नेक्स्ट क्या था, cyclic organic compound. Cyclic organic में क्या थे, इसमें मुख्यतः कौन से थे जिसमें कार्बनिक कंपाउंड यानी कि ऑर्गेनिक कंपाउंड्स का प्रयोग किया जाता है, यानी कि कार्बनिक तत्वों का प्रयोग किया जाता है, जो कौन से बताते हैं, R three sixty, R three seventeen, R three eighteen. Next क्या थे हमारे इनऑर्गेनिक कंपाउंड यानी कि अकार्बनिक कंपाउंड्स थे। इसमें कौन कौन से थे, दो टाइप के थे, क्रायोजेनिक और नॉन क्रायोजेनिक। ये क्या यूज होते थे, बहुत ही minimum temperature minus one sixty three से माइनस टू सेवेंटी थ्री में जो प्रयोग किए जाते हैं वो सब क्या कहलाते हैं, इनऑर्गेनिक में कहलाए जाते हैं, ठीक है। और ये हेलो कार्बनिक जो कंपाउंड्स हैं उनसे पहले बनाए गए थे, तब ये यूज़ में ज़्यादा लाए जाते थे, ठीक। नेक्स्ट क्या था हमारा, अनसेचुरेटेड कंपाउंड या अकार्बनिक सॉरी असंतृप्त यौगिक, ठीक है। इसमें कौन से थे, जो एथाइल और प्रोपलीन द्वारा बनाए गए हैं, किसके द्वारा, एथाइल और प्रोपलीन द्वारा। और कौन सी श्रेणी में आते हैं, थाउजेंड यानी कि R one thousand, R one thousand one, इस टाइप के, ठीक। कौन सा बताया था इसमें हमने, एक रेफ्रिजरेंट ट्राइक्लोरोएथिलीन, ट्राइक्लोरोएथाइलीन, ठीक है। नेक्स्ट हमने बताया मिसलेनियस। मिसलेनियस में क्या है, जो अदर कहीं डिवाइड नहीं किए गए वो यहाँ पर रख दिए, और वो सब कौन से हैं, जो 700 सीरीज में आते हैं, यानी कि आर सेवन हंड्रेड, आर सेवन हंड्रेड टेन, ये सारी चीज़ें आते हैं। तो ये क्या थी आपके रेफ्रिजरेंट में कुछ स्टार्टिंग थे, उनके बारे में हमने अध्ययन कर लिया। इसके बाद क्या है, हम प्रॉपर्टीज़ पढ़ेंगे हमारे रेफ्रिजरेंट की कि कौन-कौन सी इसकी प्रॉपर्टीज़ होती हैं, कौन-कौन से प्रॉपर्टीज़ का हमें अध्ययन करना है। तो जिसे भी इस वीडियो से रिलेटेड pdf चाहिए वो डिस्क्रिप्शन लिंक में दिए हुए टेलीग्राम ग्रुप पर जाकर वहाँ से डाउनलोड कर सकता है। और साथ ही साथ हमारे वीडियोस यूराइज पोर्टल भी पर भी अपलोड होने लगे हैं, तो जिस किसी को वहाँ से अध्ययन करना है तो वो वहाँ से भी देख सकता है। और जो भी वीडियो की pdf या और कोई भी प्रॉब्लम्स आ रही हैं उसके लिए हम एक नेक्स्ट क्लास जनरेट करेंगे। और साथ ही साथ क्या है, pdf डाउनलोड करने के लिए क्या टेलीग्राम लिंक पर जाकर वहाँ पर देखें। और अगर वीडियो पसंद आ रही है तो चैनल को लाइक और सब्सक्राइब भी कर कर जाएं। धन्यवाद।